नमस्कार, मैं जिगीषा, jigisha's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम पालक चना दाल की सब्जी बनाएंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनी है और साथ में ये बहुत ही हेल्दी है। पालक में भरपूर मात्रा में लोह तत्व पाया जाता है, तो हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा को पूरी करता है। इसमें फाइबर की मात्रा भी ज़्यादा होती है, तो आंतों की सफाई के लिए भी पालक बहुत ज़रूरी है। इसमें कई प्रकार के खनिज तत्व होते हैं और साथ में विटामिन ए भी होता है, जो हमारे आंखों की रोशनी बढ़ाता है। तो आप पालक का यूज़ ज़रूर करें। और चना दाल, चना दाल में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है। तो फ्रेंड्स, आप इस हेल्दी रेसिपी को ज़रूर बनाइए और आप घर में भी सबको खिलाइए, खुद भी खाएं। तो चलो बनाते हैं पालक चना दाल की सब्जी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Let's start. यहाँ पर मैंने एक बंच पालक का लिया है और तकरीबन ये 250 से 300 ग्राम पालक होगा। सबसे पहले तो मैंने इसको पानी बदल बदल के अच्छे से वॉश किया है और इसके बाद मैंने पालक को कट किया है। एक छोटी कटोरी मैंने चना दाल ली है और चना दाल को भी मैंने पानी से धो लिया है। तीन से चार हरी प्याज है, इसको पानी से अच्छे से वॉश करने के बाद इस तरह से कट किया है। सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और इसके ऊपर मैं कुकर रखूंगी। ये सब्जी हम डायरेक्ट कुकर में ही बनाएंगे, तो सीधा हम कुकर ही रखेंगे। और कुकर के अंदर मैं डालूंगी दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल। ये मूंगफली का तेल है, आप कोई भी ब्रांड का कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं जो आपके घर में अवेलेबल हो, उस तेल को आप यूज़ करें। तो दो बड़े चम्मच डाला है। तेल हमारा गर्म हो गया है, तो अब मैं इसके अंदर एक छोटी चम्मच जीरा डालूंगी। जीरा चटक गया है, तो अब इसके अंदर हम डालेंगे दो चुटकी हींग। दो से तीन हरी मिर्च को पानी से धोने के बाद मैंने इसको छोटे टुकड़ों में कट किया था, तो अब हम डालेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च अच्छे से पक गई है, तो अब मैंने इसके अंदर डाला है हरा प्याज जो हमने कट करके रखा था। तो मैं इसको अच्छे से मिक्स करूंगी और धीमी आंच पे इसको पकने दूंगी। हरा प्याज अच्छे से पक गया है, आप देख सकते हैं। इसको अच्छे से पकाना बहुत ही ज़रूरी है, इसके कारण सब्जी में टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो अब मैं इसके अंदर डालूंगी एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन की पेस्ट। तो इसे भी हम मिक्स कर देंगे और एक मिनट के लिए इसको भी धीमी आंच पे पकाएंगे ताकि लहसुन की जो भी स्मेल हो वो चली जाए और इसका टेस्ट ही सब्जी में आए।
अदरक लहसुन के पेस्ट भी अच्छे से पक गई है। तो अब मैं इसके अंदर आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालूँगी, दो छोटी चम्मच धनिया और जीरा पाउडर, दो छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे। गैस की आंच हमें धीमी रखनी है। अब मैं इसको इस तरह से हिलाऊँगी, थोड़ा मिक्स करना है, इसको पकाना नहीं है वरना ये मिर्च का कलर चेंज हो जाएगा। तो बस ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब मैं इसके अंदर कटे हुए टमाटर डालूँगी। एक बड़े साइज के टमाटर को मैंने पानी से धोने के बाद कट कर लिया था, तो मैंने टमाटर डाल दिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे चना दाल जो मैंने धो के रखी थी, तो इसको भी हम मिक्स करेंगे। इस प्रोसीजर में आपको गैस की आंच धीमी रखनी है वरना मिर्च का कलर चेंज हो जाएगा। अब हम इसके अंदर कटी हुई पालक डालेंगे और पालक डालने के बाद हम सब कुछ अच्छे से मिक्स कर देंगे और धीमी आंच पे इसको पकाएंगे। तो सारी पालक मैंने डाली है, मिक्स करेंगे। अब हमें इसको धीमी आंच पे पकाना है। बीच बीच में इस तरह से इसको हिलाना भी है ताकि सारी सामग्री अच्छे से एक दूसरे में मिल जाए। आप देख सकते हैं कि पालक अच्छे से पक गई है और इसके अंदर से ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। तो बस इसी तरह से हमें पालक को पकने देना है ताकि सब्जी में अच्छा सा टेस्ट आए। तो अब हम इसके अंदर डालेंगे एक गिलास भर के पानी, क्योंकि हमें अभी चने दाल को पकने देना है, पकानी है। अभी इसके अंदर थोड़ा पानी कम है तो मैंने मिला दिया है। तकरीबन सवा ग्लास जितना पानी डाला है। इस स्टेज पे अगर नमक कम लगे तो भी आप मिला सकते हैं। इसके अंदर थोड़ा नमक कम लगता है तो मैंने मिला दिया है। हरी मिर्च को कट करके मैं यहाँ पर डालूंगी और कुकर का ढक्कन लगा दूंगी। कुकर का ढक्कन मैंने लगा दिया है और शुरुआत में हाई फ्लेम पे इसमें एक सीटी आने देंगे। बाद में सात से आठ मिनट तक हम इसको एकदम लो फ्लेम पे धीमी आंच पे पकने देंगे।
सात से आठ मिनट तक पकने के बाद कुकर को अपने आप ठंडा होने देना है। जब कुकर अपने आप ठंडा हो जाएगा, इसके बाद में ही इसको खोलना है। आप देख सकते हैं सब्जी का टेक्सचर कैसी दिखती है। हमारी सब्जी बहुत ही टेस्टी बनी है, देखने में भी बहुत ही अच्छी लगती है। ये एकदम परफेक्ट बनी है। हमें एकदम गाढ़ी थिक नहीं चाहिए और एकदम पतली नहीं चाहिए। आप देख सकते हैं कि ये दाल भी अच्छे से पक गई है, दबाने से एकदम ये टूट जाती है। तो सब्जी को आप रोटी, पराठा या चावल के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगी। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो पालक चना दाल की सब्जी को मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दूंगी। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी? अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में जो बेल आइकन आता है उस पर भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सारी रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।